सांकेतिक भाषा के बारे में जागरूकता को बढ़ावा देने के लिए मनाया जा रहे इस कार्यक्रम से जुड़कर मुझे अत्यंत प्रसन्नता हो रही है। सांकेतिक भाषा को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त है। यूएन जनरल असेंबली द्वारा 23 September को प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस के रूप में मनाया जाने का निर्णय वर्ष 2017 में लिया गया था और 2018 से ये प्रतिवर्ष मनाया जाता है। मुझे बताया गया है कि उन्नीस सौ इक्यावन से इसी दिन World Federation Day of Deaf की स्थापना की गई है। World Federation of the Deaf एक वैश्विक संगठन है जो सात करोड़ मूक बधिर लोगों के लिए सम्मान अधिकार सुनिश्चित करने के लिए काम कर रहा है। मानवाधिकार और सांकेतिक भाषा के पहुंच को बढ़ावा देकर World Federation of the Deaf उन लाखों मूक बधिरों के जीवन में सुधार कर रहा है जो हर रोज भेदभाव का सामना करते हैं। इस वर्ष के अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस की थीम सांकेतिक भाषा हमें जोड़ते हैं अत्यंत प्रासंगिक है। ये कहना अनुचित नहीं होगा कि ये भाषा अन्य सभी भाषाओं से अलग और अनूठी है, क्योंकि सांकेतिक भाषा के माध्यम से हम किसी भी देश, प्रदेश या भूभाग में सरलता और सहजता से कम्युनिकेट कर सकते हैं। किसी भी प्रकार के शब्दों और उनके उच्चारण से रहित सांकेतिक भाषा सभी को जोड़ने में सफल होती है। संयुक्त राष्ट्र द्वारा संपूर्ण विश्व में सांकेतिक भाषा में एकरूपता एवं समानता लाने के लिए जो कदम उठाया है, उनसे इस भाषा के प्रचार प्रसार को बल मिला है। इस पहल से भारत में भी मूक बधिर व्यक्तियों के सशक्तिकरण का एक नया पथ प्रशस्त हुआ है। सांकेतिक भाषा के मानकीकरण एवं विश्व स्तर पर स्वीकृति के प्रयास में भारत भी पूरे उत्साह से अपना सहयोग दे रहा है। ये सच हमारी संस्कृति के महत्वपूर्ण सिद्धांत वसुधैव कुटुंबकम के अनुरूप है। मुझे खुशी है कि पूरा विश्व अब इस सिद्धांत को अपनाते हुए लोक कल्याण के मार्ग पर अग्रसर है।
मुझे ये जानकर प्रसन्नता हुई है कि इस वर्ष भारत सरकार के दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग द्वारा 23 September 2022 को आयोजित सांकेतिक भाषा दिवस का विस्तृत कार्यक्रम आज़ादी का अमृत महोत्सव के अंतर्गत मनाया जा रहा है। आज जब हम अपनी स्वतंत्रता के पचहत्तरवें वर्षगांठ मनाते हुए आज़ादी के अमृत काल में प्रवेश कर रहे हैं, तब ऐसे कार्यक्रम का आयोजन सराहनीय है। ये हमारे देश के संविधान में अंगीकृत समरसता के मूल भाव को दर्शाती है। आजकल दिव्यांगजनों के सर्वांगीण विकास के अनेक प्रयास किए जा रहा है। इसी के अंतर्गत एक अनूठा कार्य किया गया है। अनेक संस्थाओं जैसे कि कुछ भोजनालयों और कैफे में अधिकतर सेवाकर्मी ऐसे हैं जो श्रवण बाधित है। प्रायः देखा गया है कि ऐसे कर्मचारी अत्यंत उत्साह और निष्ठा से काम करते हैं। हमारा ये प्रयास होना चाहिए हम ऐसे दिव्यांगजनों को सामान्य जीवन जीने के अवसर प्रदान करने का प्रयास करें ताकि हमारे देश सामाजिक समावेश का अग्रणी उदाहरण बन सके। समावेशी समाज के निर्माण की दिशा में अग्रसर सभी संस्थाओं का तथा दिव्यांगजन खासकर श्रवण बाधित समुदाय को मैं हार्दिक शुभकामनाएं देती हूँ। मैं अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस के कार्यक्रम के सफल आयोजन की कामना करती हूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।